नमस्कार किसान भाहियों टाटा बहार प्लांट ग्रोथ प्रमोटर वनस्पती शोतों से प्राप्त एक प्रभावी प्लांट ग्रोथ प्रमोटर है और सभी फसलों में पत्तों पर स्प्रे के लिए उप्युकते है टाटा बहर क्लोरोफील उत्पादन को बड़ावा देता है इस कारण हमारे पोधों पर बरपूर फूल बरपूर फल लगते है हमारी फसलें अच्छी ग्रोथ के साथ आगे बढ़ती है टाटा बाहर स्प्रे करने के बाद हमारी फसलों को पोशक ततों के अउशोशन और परिवहन में सुधार होता है और तनाव को सेहन करने के साथ फसलों के स्वास्त में सुधार होता है किसान भाहियों टाटा बाहर प्लांट ग्रोध प्रमोटर में 52-52% हाइड्रोलाइजड प्रोटीन्स, 20-21% आमेनो एसिड्स, 6.25%-6.75% हाइड्रोलाइजड कार्बोहेडरेट होते हैं 5-5.5% कुल आमेनो नाइट्रोजन होता है किसान भाहियों टाटा बाहर बायोस्टिमूलंट नई पीडी के पोधों के विकास में साहिक होता है जिसमें वनस्पती श्रोट से प्राप्त आमेनो एसिर का विशिष्ट मिश्रन होता है जो कि पोधे के विकास को बड़ावा देने और अधिक उपज के लिए आवश्यक होता है इसका उपियोग सबजियां, अनाज, दाले, दिलहन और फलों की फसलों में और सभी प्रकार की फसलों पर इसका उपियोग कर सकते हैं टाटा बाहर का हमारे फसलों पर अगर हम उपियोग करते हैं तो भरपूर सारे फुल लगते हैं फुल और फलों का गिरना कम होता है प्रोटीन संसलेशन को उत्तेजित करता है प्रकास संसलेशन क्रिया को उत्तेजित करता है टाटा बाहर बायो स्टिमुलन्ट फसलों की क्लोरोफिल उत्पाधन को बड़ावा देता है इस कारण फसलों में ज़्यादा अननिर्मिती होती है इसी वज्ये से ज़्यादा फ्पूल हमारे फसलों पर देखने को मिल सकते है और फूलों का रुपांतर फलों में होता है और बहुत सारा फसलों का उत्पादन हमें मिल जाता है टाटा बाहर फसलों पर उपियो करने के लिए इसका छिड़काओ कर सकते हैं 2 ml प्रती लिटर पानी के साथ इसका स्प्रेय कर सकते हैं या 30 मिली प्रती पंप 15 लिटर का पंप होगा तो 30 मिली प्रती पंदरा लिटर पानी के साथ आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं, छिड़काओ कर सकते हैं, या आपको एक एकड़ क्षितर के लिए इसका छिड़काओ करना है तो 300 ml प्रती एकड़ मतलब 1500 या 180 लिटर पानी के टाटा बाहर बायो स्टिमुलेंट की कीमत की बात करे तो 500 ml का बॉटल आपको 400 रुपे के आसपास बाजार में उपलब्द हो जाएगा। किसान बाहियों टाटा बाहर का इस्तमाल आप करते समय N.P.K. Water Solible Fertilizer के साथ आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं या किटक नाशक या बुर्शी नाशक मतलब फंगी साइड के साथ इसका आप इस्तमाल कर सकते हैं। किसी भी कृशी उत्पाद को एक दूसरे में मिलाने से पहले आप कृशी विशेशग्य या कृशी दुकानदार की सलाह जरूर ले क्योंकि कोई भी कमपनी किसी भी कृशी उत्पाद को एक दूसरे में मिलाने की अनुमती नहीं देती है। किसान भाहियों आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करे शेर करे सब्सक्राइब करे धन्यवाद